नमस्कार दोस्तों, NEWS LIFE में आप सभी का स्वागत है। मैं हूँ आपके साथ खुशबू सिंह और बिहार में जातिगत जनगणना का फैसला हो गया है और इसकी तैयारी तेजी से बिहार सरकार ने शुरू कर दी है। सात स्तर पर यह जातिगत जनगणना होने वाली है, जिसमें मनरेगा कर्ता और शिक्षक भी शामिल होंगे। यानी कि जातिगत जनगणना एक ऐसा मुद्दा जिसपे नीतीश कुमार ने पहले भी कहा था और बीजेपी पर तंज भी कसा था और यह भी कहा था साथ ही साथ कि अगर लोग चाहते हैं कि जातिगत जनगणना हो तो भारतीय जनता पार्टी को इसका समर्थन करना चाहिए। वही जातिगत जनगणना अब शुरू हो चुकी है। बिहार में जाति आधारित जनगणना कराने के लिए सरकार ने अब अपनी तैयारी तेजी से शुरू कर दी है। जाति आधारित गणना के मकसद से आठ स्तरों पर अधिकारियों और कर्मचारियों की टीम काम करेगी। इस टीम में शिक्षक, लिपिक, मनरेगा कर्मी, आंगनबाड़ी सेवक से लेकर जीविका समूह के सदस्यों को शामिल किया गया है। जिलाधिकारी को इस बात की स्वतंत्रता दी गई है कि वह इनमें से किसी से किसी के माध्यम से भी जाति आधारित गणना का काम कराना करवा सकते हैं। निगरानी का तंत्र सात स्तर से संचालित होगा। सामान्य प्रशासन विभाग द्वारा सोमवार को इस पूरी योजना के बारे में विस्तृत तौर पर जानकारी दी गई। यानी कि सोमवार को इस पूरे मामले में विस्तृत तौर से जानकारी दी गई। सात स्तर पर ये जो जातिगत जनगणना है इसका संचालन होगा, यानी कि सात स्तर पर लोग रखे जाएँगे और वो इस पूरी जातिगत जनगणना का संचालन करेंगे। जातिगत जनगणना से जुड़े आंकड़ों का संग्रह डिजिटल मोड में मोबाइल ऐप के माध्यम से किया जाना तय किया गया है। इससे आंकड़ों के संकल्प में सुविधा मिलेगी। प्रगणन के अवसर पर उन्हें आवंटित क्षेत्र का नक्शा और लेआउट स्केच लिखित तैयार किया जाएगा। मकानों को नंबर भी दिया जाना है। इसके बाद जाति आधारित गणना के लिए बने प्रपत्र को मोबाइल ऐप में निर्धारित कोड के साथ आंकड़े अंकित किए जाएँगे। किसी के द्वारा दिए गए व्यक्तिगत आंकड़ों में किसी तरह का बदलाव या फिर बदल नहीं किया जाएगा। कोई भी सूची किसी से साझा नहीं की जाएगी। यानी कि एक तो डिजिटली ये पूरा काम होगा ताकि लोगों को आसानी रहे, आप ऑनलाइन जाकर कोई भी आंकड़े दे सक, देख सकते हैं। लेकिन फिर भी उसके बाद भी ये जो आंकड़े हैं ये और किसी के साथ साझा नहीं किए जाएँगे। इस पूरे जब जब ये जातिगत जनगणना होगी तो किसी भी घर को ना छोड़ा जाए, इसलिए नंबरिंग का भी सिस्टम रखा गया है। यानी कि पूरे अच्छे से तैयारी की जा रही है लगातार कि जातिगत जनगणना अच्छे से हो, कोई भी घर ना छूटे। और साथ ही साथ ये भी पैमाना बनाया गया है कि इसकी जो जानकारी है वो और किसी अलग बंदे के साथ शेयर नहीं की जाएगी। अगर कोई व्यक्ति गणना करने वाले का को जानबूझकर गलत जानकारी देता है या फिर जानकारी देने से मना करता है तो कर्मी इसकी जानकारी चार्ज अधिकारी को दे देंगे। चार्ज अधिकारी द्वारा इसके बाद कार्रवाई की जाएगी। परिपक्ष को इस बात की जिम्मेवारा जिम्मेवारी सौंपी गई है कि वह सुनिश्चित करेंगे कि कोई मकान, कस्बा या क्षेत्र कवरेज से ना छूटे। चार्ज अधिकारी के माध्यम से पर्यवेक्षक और प्रगणक की नियुक्ति की जाएगी। आठ स्तर पर जो व्यवस्था की गई है वह इस तरीके से होगी। पहला, अपर समाहर्ता जिला कल्याण पदाधिकारी या फिर जिला सांख्यिकी पदाधिकारी होंगे, अपर प्रधान गणना अधिकारी। दूसरा, अनुमंडल पदाधिकारी जाने जाएंगे, अनुमंडल गणना पदाधिकारी के तौर पर। अगर नगर आयुक्त और कार्यपालक पदाधिकारी होंगे, नगर चार्ज अधिकारी के नाम से जाने जाएंगे। प्रखंड विकास पदाधिकारी जाने जाएंगे प्रखंड चार्ज अधिकारी के तौर पर। और पांचवा, अपर निगम आयुक्त व सिटी मैनेजर सहायक नगर चार्ज अधिकारी होंगे। अंचल अधिकारी सहायक प्रखंड चार्ज अधिकारी के रूप में होंगे। और सातवां, पर्यवेक्षक वैसे लोग होंगे जो प्रगणक से एक उच्च स्तर पर कर्मी होंगे। और आठवां, प्रगणक यानी कि जातिगत जनगणना करने वालों में शिक्षक, लिपिक, मनरेगा, आंगनबाड़ी और जीविका समूह के लोग शामिल होंगे। यानी कि इन सात स्तरों पे इस तरीके से काम होगा। कौन-कौन किस पद पे जाना जाएगा, किसका क्या काम होगा, ये हमने आपको अभी बताया। इसमें जो शिक्षक हैं और मनरेगा करता हैं और आंगनबाड़ी के जो लोग हैं वो जाकर जातिगत जनगणना करेंगे। और इस पूरे में, इस पूरी चीज में दरअसल बिहार में काम जो है वो तेजी से चालू हो गया है। डिजिटल माध्यम से ये पूरा प्रोसेस किया जाएगा ताकि किसी को किसी भी तरीके की कोई दिक्कत ना हो, जानकारी और किसी के साथ साझा नहीं की जाएगी और जो जानकारी है उसमें कोई फेरबदल नहीं किया जाएगा। तो हाल फिलहाल आपकी क्या राय है इस खबर को लेकर, आप हमें कमेंट करके जरूर बताइएगा। अगर आपको वीडियो पसंद आया है तो उसको लाइक और शेयर और फॉरवर्ड जरूर करें और तमाम बड़ी खबरों के लिए NEWS LIFE के साथ बने रहें। नमस्कार।